Good morning all of you. Saraswati Vyakran Darshika यह नाइन्थ क्लास की हिंदी ग्रामर बुक है। यह बुक आपको नाइन्थ एंड टेंथ स्टैंडर्ड के लिए चलेगी। इसका सबसे फर्स्ट चैप्टर है वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद क्या होता है यह आप लोग पढ़ते आए हो। एलकेजी यूकेजी से यह क्वेश्चन आप पढ़ते आए हो, यह क्वेश्चन आप सॉल्व करते आए हो। जैसे एक वर्ड लिखा है आपका कमल। कमल शब्द को अगर आपको अलग अलग करना है तो आप कैसे करोगे? क प्लस अ प्लस म प्लस अ प्लस ल प्लस अ, इस तरह से आप उसे अलग अलग करोगे। यही आपका वर्ण विच्छेद कहलाता है। चलिए सबसे पहले ये देखते हैं वर्ण किसे कहते हैं, वर्णमाला किसे कहते हैं। ठीक है, चलिए वर्ण विच्छेद को समझी समझने से पहले आइए जाने वर्ण किसे कहते हैं। इसकी परिभाषा देखते हैं वर्ण की। लिखित भाषा की उस छोटी से छोटी मूल ध्वनि को वर्ण कहते हैं जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। मूल रूप में वर्ण वे चिन्ह होते हैं जो हमारे मुख से निकली हुई ध्वनियों के लिखित रूप होते हैं। यह भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है और इसके खंड नहीं किए जा सकते। उदाहरण के लिए राम बाजार गया, यदि इस वाक्य का विश्लेषण करें तो र प्लस आ, म प्लस अ, ब प्लस आ, ज प्लस आ, र प्लस अ, ग प्लस अ, य प्लस आ प्राप्त होंगे। मतलब राम बाजार गया, इसे अलग अलग किया गया है, इससे आगे इसके खंड नहीं किए जा सकते, अतः अतः इन्हें ही वर्ण कहा जाता है। वर्णमाला। वर्णों के क्रमबद्ध समूहों को वर्णमाला कहा जाता है। हिंदी भाषा में मुख्य रूप से निम्नलिखित वर्ण प्रयुक्त किए जा रहे हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ, यह ग्यारह स्वर हैं। अम, अम, अंग, अहा, अनुस्वार, अनुनासिक, विसर्ग है। क से लेके म तक यह व्यंजन है, सारे स्पर्श व्यंजन है। य, र, ल, व यह अंतस्थ व्यंजन है। श, श, स, ह यह ऊष्म व्यंजन है। ड, ढ जिसके नीचे बिंदी लगाई गई है, यह अतिरिक्त व्यंजन शामिल किया गया है वर्णमाला में। हलंत चिन्ह किसे कहते हैं, चलिए ये देखते हैं। व्यंजनों के नीचे लगा हल चिन्ह स्वर के न होने का चिन्ह है। सभी व्यंजन स्वर के बिना होते हैं, परंतु उनका उच्चारण स्वर की सहायता के बिना नहीं हो सकता। जब भी व्यंजन का उच्चारण होता है तो स्वर की सहायता से ही, जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पर म प्लस अ दिया है तो यहाँ म में अ लगा है तो म ये हलंत आ गया। फिर म फिर म में आ की मात्रा लगी है तो यहाँ पर म के साथ आ जाता है। म प्लस ई, इसमें छोटी की मात्रा लगी है तो म के साथ छोटी ई आ जाएगी। स्वरों का योग हो जाने के कारण ये व्यंजन अक्षर कहलाते हैं। और अंग्रेजी भाषा के शब्दों के प्रयोग के लिए हिंदी भाषा ने अ ध्वनि को को भी हिंदी वर्णमाला में स्वीकार कर लिया है, जैसे डॉक्टर, कॉलेज, कॉफ़ी। और यह कॉलेज, डॉक्टर, कॉफ़ी, इसमें जो अ लगा है इसका इस उपयोग ज़्यादातर अंग्रेजी शब्दों के लिए किया जाता है, जैसे doctor, college, coffee, hospital, manager, इस तरह के शब्दों के लिए किया जाता है अ का उपयोग। ड और ढ, इन दो ध्वनियों का प्रयोग भी हिंदी भाषा में बहुतायत से होता है। इसका संबंध संस्कृत के ड और ढ से तो कदापि नहीं है। इसकी विशेषता यह है कि यह ध्वनि शब्द के आरंभ में नहीं आती, जैसे बूढ़ा, गढ़ा, पहाड़, चटाई, साड़ी। यहाँ इसकी विशेषता यह है कि ड और ढ के नीचे जब फर्स्ट पहला शब्द जब शुरू होता है तो कभी भी यह बिंदी ड और ढ के नीचे पहले अक्षर में नहीं लगती है, ये हमेशा सेकेंड अक्षर से शुरू होती है। यहाँ देखिए बूढ़ा, गढ़ा, पहाड़, चढ़ाई, यह जो शब्द दिए हैं, पहला अक्षर पे कभी भी यह बिंदी नहीं लगती है, सेकंड अक्षर अक्षर से ही लगती है। ड और ढ शब्द के आरंभ में आते हैं, जैसे डाल, ढाल, डरपोक आदि। सिंपल ड और ढ यह शब्दों के आरंभ में आते हैं, मतलब शब्द शुरू होता है तो इसके नीचे बिंदी नहीं लगती। कुछ पूर्णतः विदेशी ध्वनियाँ वर्ण के रूप में अपने शब्द भंडार के साथ हिंदी में प्रविष्ट हुई है, जैसे क, ख, ग, ज और फ। ये ध्वनियाँ अरबी, फारसी, तुर्की आदि भाषाओं की है, परंतु हिंदी में फारसी के द्वारा ही आई है, जैसे क्रीम, खुदा, गरीब, ज़रूरत, फन। यहाँ इसके नीचे क, ख, ग, घ, क, ख, ग, ज और फ, इसके नीचे बिंदी लगाई गई है। यह फारसी से लिए गए शब्द हैं। इसका जब हम उच्चारण करते हैं तो जब क के नीचे बिंदी लगाई जाती है तो उसका उच्चारण कौम ऐसे होगा, खुदा, गरीब, ज़रूरत, फन, इस तरह से इसका उच्चारण होगा। विद्वानों द्वारा श, त्र, ज्ञ, श्र को हिंदी वर्णमाला में सम्मिलित नहीं किया गया, सम्मिलित नहीं किया जाता, क्योंकि ये वर्ण नहीं संयुक्त वर्ण कहलाते हैं। इन वर्णों की उत्पत्ति दो वर्णों के मेल से हुई है। श से क्षत्रिय की उत्पत्ति कैसे हुई है? देखिए, क प्लस श, त्र, त प्लस र की, त प्लस र मिला के त्र बनता है। ज प्लस ज प्लस ण मिला के ज्ञ बनता है और श प्लस र बन मिलकर श्र बनता है। इसलिए सामान्य रूप से इनकी गणना वर्णमाला में करना युक्ति संगत नहीं होगा। चलिए देखते हैं स्वर और व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं आप जानते ही हैं। जिन वर्णों का उच्चारण करते समय हवा मुख विवर से बिना किसी रुकावट से निकल जाती है, वे स्वर कहलाते हैं। अतः स्वर स्वतंत्र ध्वनियाँ हैं। इनकी कुल संख्या ग्यारह है।
उच्चारण में लगे समय के आधार पर स्वरों के तीन वर्ग बनते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, लुप्त स्वर। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं, चलिए ये देखते हैं। जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है वे ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। अ, इ, उ, री ये चार ह्रस्व स्वर है। दीर्घ स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगता है वे दीर्घ स्वर कहलाते हैं। आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ ये सात दीर्घ स्वर हैं। लुप्त स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में दीर्घ से लुप्त स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में दीर्घ से दुगना तथा ह्रस्व से तिगुना समय लगता है वे लुप्त वे लुप्त स्वर कहलाते हैं, जैसे हे राम, ओम आदि। उच्चारण स्थान के आधार पर स्वरों के दो भेद किए गए हैं, अनुनासिक तथा अनुनासिक तथा निरनुनासिक स्वर। व्यंजन किसे कहते हैं ये देखते हैं। व्यंजन उन वर्णों को कहते हैं जिसका उच्चारण स्वर की सहायता से होता है। इसका उच्चारण करते समय फेफड़ों से निकली वायु को मुख मुख में विभिन्न स्थानों पर पूरा या आंशिक रूप से रोका जाता है। कुछ व्यंजनों के उच्चारण में वायु मार्ग इतना सकरा होता है कि हवा रगड़ खाकर बाहर निकलती है। उच्चारण करते समय हवा को किसी भी रूप में रोका जाता है तथा जिस स्थान पर हवा रगड़ खाती है उस स्थान को व्यंजन विशेष का उच्चारण स्थान कहते हैं। व्यंजन के निम्नलिखित तीन भेद हैं: स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन में क से लेके म तक यह सारे व्यंजन आते हैं। उसमें क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग यह सारे व्यंजन स्पर्श व्यंजन में आते हैं। इनकी संख्या 25 है। अंतस्थ व्यंजन, इन वर्णों का उच्चारण करते समय जिह्वा मुख के किसी भी भाग को स्पर्श नहीं करती। इसका उच्चारण स्वर तथा व्यंजन का मध्यवर्ती सा होता है। ये कुल चार है, य, र, ल, व। यह अंतस्थ व्यंजन है। जब हम इन्हें बोलते हैं तो जीभ मुख पर, मुख में कहीं भी टच नहीं होती, इसलिए यह अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। ऊष्म व्यंजन, इन वर्णों का उच्चारण करते समय हवा के रगड़ खाने से एक प्रकार की उष्मा उष्मा सी उत्पन्न होती है। ये कुल चार है, श, श, स, ह।
संयुक्त और द्वित व्यंजन। संयुक्त व्यंजन, संयुक्त और द्वित व्यंजन, संयुक्त व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के संयोग से संयुक्त ध्वनियाँ बनती है। हिंदी में स्वर रहित व्यंजन को आगे वाले व्यंजन से मिला दिया जाता है। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं द्वित व्यंजन के। फर्स्ट, खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप बनाने के लिए पाई को हटा दिया जाता है। यहाँ जो चार्ट दिया है इसे आप गौर से देखिएगा। सेकंड, क और फ के संयुक्त अक्षर बनाते समय इसका पीछे वाला भाग हटा दिया जाता है। थर्ड, बिना पाई वाले व्यंजनों के संयुक्त अक्षरों में हल चिन्ह का प्रयोग होना चाहिए। यहाँ जो चार्ट दिए गए हैं शब्दों के, वह आप अच्छे से देखिएगा। हिंदी में र वर्ण के भी अनेक रूप है। रू शब्द का पहले रू शब्द का प्रयोग केवल संस्कृत के लिए संस्कृत से लिए गए तत्सम शब्दों में ही होता है, अन्यत्र नहीं। इस प्रकार के प्रयोग में विद्यार्थी विशेष रूप से भूल भूल कर डालते हैं। इन भूलों का निराकरण अभ्यास पर ही आधारित है। फिर भी कुछ नियमों की जानकारी हम आगे देंगे। चलिए आगे रीड करते हैं। रेफ के विभिन्न रूप। हिंदी वर्णमाला में र की स्थिति दूसरे वर्णों से भिन्न है। इसकी स्थिति वर्णमाला में विशेष है क्योंकि इसके लेखन में विविधता है। रेफ लेखन की स्थिति। आधा र जो ऊपर लगता है उन शब्दों के बारे में यहाँ बताया जाता जा रहा है। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं। र जब हलंत अर्थात स्वर रहित होता है तो उसके नीचे हल चिन्ह लग, नहीं लगता। ऐसी स्थिति में रेफ आधा र बनकर अगले व्यंजन के सिर पर लगाया लगा सिर पर लगता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, जहाँ हम जैसे यहाँ पर्व लिखा है और शुद्ध रूप देखिए इसका पर्व लिखा है, तो पर्व पर्व बोलते समय हमें जो र है, रेफ की जो मात्रा है वह हमें प पे सुनाई आती है, पर वह प पे न न लगते हुए वह व पे लगती है, मतलब अगले शब्द पे लगती है।
पर्व, गर्व, सर्व, वर्ष, अर्ध, धर्मार्थ। धर्मार्थ धर्मार्थ में ध पे भी सुनाई आ रही है और माँ पे भी सुनाई आ रही है। तो धर्मार्थ में लिखते समय हम ध पे रेफ की मात्रा नहीं लगाएँगे, वो वह म पे लगेगी, मतलब अगला शब्द इसका म है तो म पे लगेगी और जो म पे मात्रा सुनाई आ रही है वो थ पे लगेगी। परब शब्द में व वर्ण के पहले आने के कारण यह व के शीर्ष पर लगेगा, जैसे पर्व। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, अशुद्ध शब्द दिए गए हैं और उसका शुद्ध शब्द, शुद्ध रूप भी लिखा गया है। जैसे रेफ की मात्रा वाले शब्द है, जैसे करम, कर्म, चरम, चर्म, फारम, फॉर्म, दीर्घ दीर्घ, कीर्ति कीर्ति, ये सारे शब्द दिए गए हैं। आप इसे देखिएगा। जब र से पहला व्यंजन हलंत होता है और उसका उच्चारण प्रयुक्त वर्ण के बाद होता है तो र से पहले वर्ण पूरा लिखा जाता है और र का रूप विकृत हो जाता है। पाई वाले व्यंजनों के बाद प्रयुक्त र पाई के नीचे तिरछा होकर प्रयुक्त हो जाता है। क्रोध क्रोध में जो तिरछी लाइन लगी है उसे पाई कहते हैं। ये भी र की मात्रा यह भी र की मात्रा ही होती है। क्रोध, क्रम, चक्र, ग्रस्त, ग्राम, ग्रंथ, कब्र, सब्र, प्रकाश, प्रथम, प्रकार, हिस्त्र, मिस्त्र। पाई रहित व्यंजनों के बाद र का लेखन। बिना पाई वाले व्यंजनों के बाद प्रयुक्त र व्यंजन के नीचे के रूप में प्रयुक्त हो जाता है। Truck, tram, trust, drama, drum, इसमें जो नीचे बिना मतलब गोलाकार वाले जो शब्द है उसमें नीचे तो वो भी र की मात्रा होती है, जैसे राष्ट्रीय, truck, tram, trust, drama, drum, इनमें जो मात्रा लगती है वह भी पाई वाले गोलाकार वाले शब्दों में रेफ वाली जो मात्रा लगती है वो इस तरह से लगती है। द तथा ह के बाद र का लेखन। द के बाद आने वाले र का संयुक्त रूप पाई वाले व्यंजनों के समान हो जाता है।
दरिद्र, कद्र। ह के बाद आने वाले र का रूप इस प्रकार होता है। ह्रस्व, हास। त तथा श के बाद र का लेखन। त के बाद र आने पर संयुक्त अक्षर त्र बनता है। श के बाद र आने पर संयुक्त अक्षर श्र बनता है। ध्यान रहे, श प्लस र को श्र लिखना अशुद्ध होगा। र के साथ उ या उ या ऊ की मात्रा। र के साथ उ छोटी उ की मात्रा लगने पर रू बनता है, जैसे गुरु और रुपया। र के साथ बड़ा उ की मात्रा लगने पर रू बनता है, जैसे शुरू, रूप, रूढ़, शुरुआत। र और रू की मात्राओं में अंतर। पदेन, र की मात्रा को पदेन कहते हैं और रू की मात्रा में स्पष्ट अंतर देखा जाता है। दोनों के प्रयोग पूर्व रूप से भिन्न हैं तथा इसके प्रयोग से शब्दों के अर्थ में भी अंतर हो जाता है। जैसे पदेन की मात्रा ग्राम, ग्रसित, ग्रह में आती है, लगेगी तो से ऋषि की मात्रा में गृहिणी, गृह इसमें लगेगी। ग्रह आकाश में घूमने वाला एक पिंड है तो ग्रह यह घर है। ग्रह की जगह गृह का प्रयोग अशुद्ध होता है। इसी प्रकार जागृत की जगह जागृत, क्रम की जगह क्रुम, कृपा की जगह कृपा या श्रृंगार की जगह श्रृंगार की जगह श्रृंगार अशुद्ध होता है। यहाँ आपका फर्स्ट चैप्टर, यहाँ आपके आपका फर्स्ट चैप्टर का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है। इसकी एक्सरसाइज आपको पीडीएफ फॉर्म में भेज दी जाएगी।